नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों आपका स्वागत है gardening in pot YouTube channel पर और इस वीडियो पर। दोस्तों आज इस वीडियो में हम methi उगाएंगे। methi उगाना किस तरह से है मैं इस वीडियो में जो हूँ आपके साथ कंप्लीट इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा। और आप देख सकते हैं मैंने जो है तीन टब में methi उगा रखी है। आप बाल्टी में, बोरी में, किसी में भी methi उगा सकते हैं। methi उगाने का वीडियो जो हम देखें प्रोसेस वीडियो, उससे पहले हम जान लेते हैं। आपके काफ़ी कमेंट आते हैं कि methi उग तो जाती है लेकिन उगने के बाद जो है methi गिर जाती है। तो methi गिरने का जो रीज़न है वो एक हो ये नहीं हम कह सकते। अगर गर्मी ज़्यादा, दोपहर के समय ज़्यादा तापमान हाई है तो, तो भी जो है methi के प्लांट जो है मर सकते हैं, फिर मुरझाकर गिर जाते होंगे। लेकिन अगर आप ओवर वाटरिंग करते हैं, ज़्यादा पानी देते हैं, तो उस कंडीशन में जो methi की जड़ें हैं, कोमल जड़ें जो वो सड़ जाती हैं और उस कंडीशन में भी methi जो है मर जाती है, गिर जाते हैं methi के प्लांट। और अगर आप कम वाटरिंग करते हैं तो भी methi के प्लांट जो मुरझाकर नीचे गिर जाएंगे। तो आप जो है कोशिश करें, अगर गर्मी ज़्यादा तेज़ पड़ रही है तो दोपहर की तेज़ धूप से पोट को बचाकर जो है छायादार जगह पर रखिए। और आपने अगर धूप वाली जगह पर सर्दियों में कभी भी methi उगाकर रखते भी हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, अगर आप जो है ओवर वाटरिंग नहीं करते हैं और कम वाटरिंग भी नहीं करते हैं, बस मिट्टी में जो है हल्की नमी बना कर रखते हैं। तो मैं सिर्फ जो हूँ क्या करता हूँ, सिर्फ मिट्टी में नमी को जो है कभी ख़त्म नहीं होने देता हूँ। इसमें जो है रेगुलर पानी देता हूँ, कभी भी ओवर वाटरिंग नहीं करता हूँ, कम वाटरिंग भी नहीं करता हूँ। तो मेरी methi एकदम हरी भरी है, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी प्लांट जो है मुरझाकर नीचे नहीं गिरता है। तो दोस्तों आप इन दो तीन बातों का अगर ख्याल रखते हैं तो आपकी methi भी हरी भरी रहेगी, कभी मुरझाकर गिरेगी नहीं, मरेगी नहीं। तो चलिए दोस्तों हम जो हैं आज से तेरह दिन पहले का वीडियो देखते हैं जिसमें हमने इस methi को उगाया है, किस तरह से हमने इस टब में जो है methi को उगाया है। ये है दोस्तों methi का पैकेट, ये हाइब्रिड methi का बीज है। इसमें आप चाहो तो देसी कस्तूरी methi भी ग्रो कर सकते हैं, कोई भी methi आप ग्रो कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों methi को जल्दी से ग्रो करने के लिए, जल्दी से methi जो उग जाए दो तीन दिन में ही, इसके लिए आप जो है methi के बीज को पहले रात भर पानी में भिगो कर रख दीजिए। दोस्तों कल शाम के समय हमने इस methi के बीज को पानी में भिगोया था और अभी जो हमारी methi के बीज पूरी तरह से पानी में जो है भीग कर फूल गए हैं और ये काफ़ी जल्दी अब जो इसमें जर्मिनेशन प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों methi को उगाने के लिए मैं यहाँ पर इस टब का यूज कर रहा हूँ जिसमें मैंने ड्रेनेज होल बना रखे हैं छोटे छोटे से। और दोस्तों इस टब की जो गहराई है साढ़े पाँच से छः इंच की है। आप चाहो तो पोट का यूज कर सकते हो, पाँच छः इंच की गहराई वाला पोट काफ़ी रहता है methi को उगाने के लिए। और जो मिट्टी मैंने दोस्तों ली है methi को उगाने के लिए, इसमें सेवेंटी परसेंट गार्डन सोइल है, खेत की मिट्टी है, और थर्टी परसेंट है इसमें दोस्तों वर्मी कंपोस्ट, जिसे हम केचुआ खाद बोलते हैं। तो दोस्तों आप मेरे बताए पोटिंग सॉइल मिक्स में अगर आप जो है methi ग्रो करना चाहते हैं तो कर लीजिए, अदरवाइज आप अपने हिसाब से किसी भी पोटिंग सॉइल मिक्स में अगर methi को उगाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं आती, methi बड़ी ईजी जो है ग्रो हो जाती है।
तो इस तरह से दोस्तों मिट्टी को हमने लेवल कर लिया है। अभी हम जो हमारी जो methi है जिसको हमने रात में भिगोया था पानी में से भी निकाल लिया है मैंने। अब बस इस methi के बीज को बस हाथ में लेना है और इस तरह से मिट्टी के ऊपर बिखेर देना है। तो methi को जो है आपने ज़्यादा घना बीज नहीं डालना है। अगर ज़्यादा आप घना बीज बीजोगे तब भी जो है methi को उग तो जाएगी, लेकिन methi जो है अंदर ही अंदर सड़ने लगेगी, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा घनी उगेगी तो हवा नहीं लगेगी, जो प्लांट हैं इसकी वजह से मरने लगेंगे। तो बस बीज को अच्छे से बिखेर देने के बाद मिट्टी की एक जो है पतली सी लेयर और ऊपर से बिछा देंगे हम, ताकि हमारे जो सीड हैं सभी के सभी कवर हो जाएं और सीड इजीली जो है जर्मिनेट हो सकें। बीज के ऊपर मिट्टी की लेयर बिछा देने के बाद हम पानी देंगे। दोस्तों पानी ज़्यादा भरपूर मात्रा में नहीं देना है, पानी बस इतना ही देना है कि एक डेढ़ इंच की गहराई तक पानी चला जाए। उसके बाद आपने जो है रेगुलर पानी का स्प्रे करते रहना है, कभी भी अच्छे से पानी नहीं देना है, बस रेगुलर पानी का स्प्रे करते रहिए अपने जिस किसी में भी आप जो है methi उगाते हैं। और जो है आप सर्दियों में उगाते हैं तो methi को फुल सनलाइट वाली जगह पर ही रखिए, छायादार जगह पर ना रखिए। ये दोस्तों तीसरे दिन का अपडेट आप देख सकते हैं, हमने जो methi के बीज बोए थे वो अच्छे से जो है निकलने लगे हैं। हालांकि methi के बीज तो हमारे दूसरे दिन ही निकलने लगे थे, लेकिन तीसरे दिन ज़्यादा अच्छे से दिखाई दे रहा है, इसलिए मैं जो आपके साथ सीधा तीसरे दिन का अपडेट शेयर कर रहा हूँ। ये दोस्तों सातवें दिन का अपडेट है। सातवें दिन का अपडेट में आप देख सकते हैं हमारी methi में जो है ट्रू लीव्स आना शुरू हो चुकी हैं। ये दोस्तों तेरह दिन का अपडेट है जो अभी आप देख रहे हैं, जो कि मैं वीडियो के शुरू में आपको दिखा चुका हूँ। दोस्तों यदि आप किचन गार्डनिंग करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं जो हूँ काफ़ी सारी वेजिटेबल्स की वीडियो बनाकर आपके साथ शेयर करता रहता हूँ कि हम किस तरह से जो है घर की छत पर जो है वेजिटेबल्स ग्रो कर सकते हैं। और मैंने जो है काफ़ी सारी वीडियोस शेयर भी किए हैं। अगर आप वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी आपको इस स्क्रीन के ऊपर जो आई बटन पर दिखाई दे रहा होगा घर की छत पर सब्जियाँ उगाएँ, तो आप उस आई बटन पर क्लिक करके पूरी प्ले लिस्ट में जाकर जो है काफ़ी सारी वीडियोज़ देख सकते हैं कि हम किस तरह से घर की छत पर क्या क्या सब्जियाँ ग्रो कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दें और चैनल भी सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching, happy gardening.